हेलो फ्रेंड्स, शाब्दिक विश्लेषण के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है, जिसमें आज हम लोग आर्थिक मंदी यानी Rescission की सामान्य परिभाषा और तकनीकी परिभाषा को समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसकी सामान्य परिभाषा को देखते हैं। इसमें बताया गया है कि एक देश में उस देश ने जो प्रोडक्ट यानी जो उत्पाद बनाए हैं, जैसे कोई देश है उसने कुछ उत्पाद बनाए हैं, अगर उसकी डिमांड यानी उसकी मांग में कमी आ जाए तो उसे Rescission यानी आर्थिक मंदी कहते हैं। ठीक है, ये है इसकी सामान्य परिभाषा। अब आइए हम लोग इसकी तकनीकी परिभाषा को देखते हैं। तकनीकी परिभाषा जो है इसकी ये कहती है कि किसी देश में लगातार दो क्वार्टर में जीडीपी में कमी आ जाए तो यह Rescission को परिलक्षित करता है। जैसे मान लीजिए कि पहले क्वार्टर में 7.54% जीडीपी रही और दूसरे क्वार्टर में 7.202% रही। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि लगातार एक से लेकर चौथे क्वार्टर तक जीडीपी जो है घटती जा रही है, तो इसको जो है Rescission यानी आर्थिक मंदी कही जाती है। Rescission की तकनीकी परिभाषा को वो लोग ज़्यादा सटीक तरीके से समझ पाएंगे जो लोग जीडीपी में क्वार्टर को समझ पाते होंगे कि किस प्रकार से एक क्वार्टर जो है जीडीपी में काम करता है, क्वार्टर कितने महीने का होता है और कब से कब तक लागू होता है। और जीडीपी में अगर हम लोग क्वार्टर को थोड़ा बहुत हल्की परिभाषा को समझें तो क्वार्टर जो होता है अप्रैल महीने से लागू होता है और यह तीन महीने का होता है, यानी कि अप्रैल, मई और जून को जो है मिलाकर एक क्वार्टर कहा जाता है। यानी इसको अगर एक शब्द में कहें तो अप्रैल, मई और जून तीनों को सम्मिलित रूप से मिला करके इसको जून क्वार्टर कहा जाता है। इसी प्रकार से जून के बाद जुलाई, अगस्त और सितंबर के तीनों महीनों को मिला करके सितंबर क्वार्टर कहा जाता है। तो इसको आप यहाँ पर इस तरीके से समझ सकते हैं। हालांकि मैं यहाँ पर क्वार्टर और जीडीपी को ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो I hope कि आपको आर्थिक मंदी यानी Rescission की सामान्य और तकनीकी परिभाषा समझ में आई होगी। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you.